हेलो नमस्कार, जे CLC, मैं ओम प्रकाश सांड टीम CLC Sikar से हो रहा है। आज आपका पेपर था दंगल04, I hope अच्छा गया होगा आपका। तो मैं फिजिकल वाला पोर्शन आपको डिस्कस कराऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर देखो 63 क्या है, ये आपको इनका सेल पोटेंशियल दे रखा है। तो इसको आप रिएक्शन की फॉर्म में रिप्रेजेंट करें तो एफ ई प्लस टू तो इलेक्ट्रॉन गेन करके किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एफ ई के अंदर। ये क्या दे रखा है, रिडक्शन पोटेंशियल। तो इसका इनोड आपको कितना दे रखा है, एक्स वन दे रखा है। सेकंड आपको दे रखा है एफ ई प्लस थ्री, तीन इलेक्ट्रॉन गेन करके ये एफ ई के अंदर कन्वर्ट होगा और यहाँ पे इनोड आपको कितना दे रखा है, एक्स टू दे रखा है। और आपको इस रिएक्शन का इनोड सेल पूछा है, तो यानी F E plus three plus electron से किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एफ ई प्लस टू में। ये इनोड सेल आपसे पूछ रखा है। तो आपको पता है कि ये दो रिएक्शंस हैं, इन दो रिएक्शन से आपको ये तीसरी रिएक्शन प्राप्त करनी है। और चूंकि इनोड सेल क्या है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी, तो पहले आपको क्या करना है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी में कन्वर्ट करना है। तो डेल्टा जी नोड आपको कैलकुलेट करना है। तो delta G naught one equal to क्या होता है, माइनस का N F E naught cell, N यहाँ पे ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने, टू, तो माइनस का two F X one. Delta G naught two क्या आएगा, माइनस का थ्री एफ एक्स टू, और ये डेल्टा जी नोट थ्री आपका क्या आएगा, माइनस का one F E naught cell. ये आपको कैलकुलेट करना है। अब देखो इक्वेशन सेकंड में से इक्वेशन फर्स्ट को आपको क्या करना है, माइनस करना है। तो delta G naught three equal to क्या हो जाएगा, डेल्टा जी नोट टू माइनस का डेल्टा जी नोट वन, और डेल्टा जी नोट थ्री कितना दे रखा है, माइनस का one F E naught cell. ये आपको कैलकुलेट करना है। और डेल्टा जी नोट टू कितना दे रखा है, माइनस का three F X two minus of minus का टू एफ एक्स वन हो रहा है। तो देखो माइनस एफ हर जगह से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपके पास क्या जाएगा, E naught cell equal to क्या आएगा, थ्री एक्स टू माइनस का टू एक्स वन हो रहा है, थ्री एक्स टू माइनस का टू एक्स वन। तो कौन सा ऑप्शन होगा, first option is correct. Next question 64, किसी उपकोष में उपस्थित अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या निम्न में से किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसी उपकोष में, तो किसी उपकोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या two, two L plus one से अपन क्या करेंगे, डिटरमाइन करेंगे। टू को अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, फोर एल प्लस टू, तो फोर एल प्लस टू कौन सा ऑप्शन है, first option is correct. Next question 65, 0.1 molal weak acid H X 20% ionise हो रहा है और इसका आपको, अ, के एफ की वैल्यू दे रखी है और इसका डेल्टा टी एफ यानी कि विलयन में हिमांक का अवनमन, lowering in freezing point of solution. तो we know that delta T F equal to क्या होगा, I into K F into molality. तो पहले आप वोंट हॉफ फैक्टर I की वैल्यू कैलकुलेट करो, तो I equal to one plus N minus one alpha और तो I equal to क्या हो गया, वन प्लस एन की वैल्यू क्या होगी, टू, तो टू माइनस वन अल्फा कितना है, ट्वेंटी परसेंट, तो ये आएगा पॉइंट टू आ जाएगा। तो I equal to क्या आ जाएगा, वन प्लस पॉइंट टू हो रहा है, तो ये वन पॉइंट टू आ जाएगा आई, वोंट हॉफ फैक्टर I की वैल्यू वन पॉइंट टू, तो delta T F equal to क्या आ जाएगा, one point two into one point eight six, और आपको ये मोलैलिटी दे रखी है जीरो पॉइंट फाइव, तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव। इसको आप सोल्व करोगे तो इसकी वैल्यू आएगी आपके पास वन पॉइंट वन टू केल्विन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, fourth option is correct. Next question 66, ये आपको रिएक्शन दे रखी है, प्रारंभ में एक्स का एक मोल दे रखा है यानी इसका वन मोल दे रखा है, इसका कितना मोल दे रखा है, थ्री मोल दे रखा है, इसका फोर मोल दे रखा है। तो इसमें आप देखोगे लिमिटिंग रिएजेंट कौन सा है, तो लिमिटिंग रिएजेंट है आपका एक्स। तो एक्स के रिस्पेक्ट में आप प्रोडक्ट डब्ल्यू के मोल निकालोगे, तो मोल ऑफ डब्ल्यू कितना आएगा आपके पास, mole of W equal to, इसके टू मोल से इसके कितने मोल बनेंगे, फाइव मोल बनेंगे, तो वन से कितना बनेगा, फाइव बाई टू, और फाइव बाई टू मोल बनेंगे, टू पॉइंट फाइव मोल हो गया। एक्चुअली में कितने बन रहे हैं, बनने तो टू पॉइंट फाइव चाहिए, बन कितने रहे, वन पॉइंट टू फाइव मोल बन रहे। इसका मतलब फिफ्टी परसेंट ही क्या हो रहा है, प्रोडक्टिविटी हो रही है। तो परसेंटेज यील्ड कितनी होगी, percentage yield is equal to one point two five upon two point five into कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, तो ये कितना जाएगा आपके पास, वन बाई टू इंटू हंड्रेड, तो ये आ जाएगा आपके पास फिफ्टी परसेंट। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, first option is correct. Next question 67, एक रिवर्सिबल रिएक्शन दे रखी है जिसका के सी के पी से क्या है, बड़ा है, और डेल्टा एच क्या है, पॉजिटिव है। It means ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है। कौन सी रिएक्शन है, एंडोथर्मिक रिएक्शन है। और एंडोथर्मिक रिएक्शन में टेम्परेचर आप इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन जाएगी फॉरवर्ड डायरेक्शन में। एंडोथर्मिक रिएक्शन में टेम्परेचर का क्या इफेक्ट है, टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। और ये बोल रहा forward reaction is not favoured by, तो सेकंड तो सही है। अब दाब में वृद्धि, इंक्रीज इन प्रेशर, तो के पी के सी बड़ा है, यानी N two plus three H two से टू एन एच थ्री, ये कोई रिएक्शन है और जिसके अंदर डेल्टा एन की वैल्यू क्या है, नेगेटिव है। और हम जानते हैं के पी बराबर क्या होता है, के सी आर टी की power delta N. Delta N negative है तो क्या हो जाएगा, K P upon K C R T की पावर टू आ जाएगा। यदि इस रिएक्शन की बात करूं तो मैं, तो इसके अंदर के सी के अंदर आर टी सी डिवाइड होगा तब जाके आपको क्या मिलेगा, के पी मिलेगा। और it means के सी बड़ा है, यानी कि यहाँ पे अगर प्रेशर का इफेक्ट देखें तो यहाँ पे नंबर ऑफ गैसेस मोल कितने हैं, फोर, और यहाँ पे नंबर ऑफ गैसेस मोल कितने हैं, टू। तो प्रेशर इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन किस डायरेक्शन में जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, और प्रेशर डिक्रीज करोगे तो रिएक्शन जाएगी बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो दाब में जो कमी है वो अगर अभिक्रिया के पक्ष में नहीं है, और क्रियाकारकों की सांद्रता आप इंक्रीज करोगे तो भी रिएक्शन किस डायरेक्शन में जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, सिक्सटी सेवन में थ्री। सिक्सटी एट, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन गैस ओ टू और एच टू गैस की काइनेटिक एनर्जी का रेशियो आपसे पूछा है। इसके भी प्रत्येक के आठ ग्राम, इसके भी आठ ग्राम है और इसके भी आठ ग्राम, इनका आपको रेशियो निकालना है। और इसका अणुभार कितना हो गया बत्तीस और इसका कितना हो गया दो है, तो ये कितना आ गया चार और ये भी आ गया चार, यानी कि एक बट्टा चार, चार बट्टा एक, ये आ जाएगा काइनेटिक एनर्जी किसकी, ओ टू की, और ये आ जाएगी काइनेटिक एनर्जी किसकी, एच टू की। तो ये क्या आ जाएगा एक बट्टे सोलह, वन वन रेशियो सिक्सटीन आ जाएगा, यानी कि third option is correct. Next question sixty nine, निम्न में से किसके लिए पीएच का मान इकाई होगा? Which of the following has pH is equal to near about one, यानी किसकी पीएच वन होगी। और तो पहले में देखोगे आप एसिड के तीन मिली इक्विवेलेंट है और बेस की भी तीन मिली इक्विवेलेंट है, और तो ये सॉल्यूशन तो क्या हो गया न्यूट्रल, इसकी पीएच तो कितनी आएगी सेवन आएगी। और सेकंड देखो ये कितना जाएगा एच सी एल के या नेट रिजल्टेंट आपके पास जो नॉर्मलिटी आएगी वो कितनी है फाइव पॉइंट फाइव, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे माइनस का फोर पॉइंट फाइव अपॉन नीचे टोटल वॉल्यूम कितना आ जाएगा हंड्रेड, और तो ये क्या आ जाएगा वन पॉइंट जीरो अपॉन हंड्रेड आ जाएगा, तो ये आएगा टेन की पावर माइनस का टू, तो पीएच कितनी आ जाएगी आपके पास टू आ जाएगी इसकी पीएच। तो सेकंड ऑप्शन नहीं हो सकता, पहला ऑप्शन नहीं हो सकता। और इसके अंदर क्या आएगा, इसमें फोर पॉइंट फाइव में से आप क्या माइनस करोगे वन, तो थ्री पॉइंट फाइव अपॉन फिफ्टी फाइव, इसके अंदर भी नहीं है। लास्ट ऑप्शन देखो, इसमें रिजल्टेंट सॉल्यूशन की नॉर्मलिटी अपन पुट आउट करें तो कितनी आ जाएगी ये ट्वेंटी फाइव, सॉरी फिफ्टीन आएगी, फिफ्टीन माइनस का फाइव का ट्वेंटी फाइव में कितनी बार आ जाएगा, फाइव टाइम्स, और नीचे टोटल वॉल्यूम कितना है सेवेंटी फाइव अपॉन ट्वेंटी फाइव कितना हो गया हंड्रेड, तो ये क्या आएगा टेन अपॉन हंड्रेड, यानी कि क्या आ जाएगा वन अपॉन टेन, यानी कि जीरो पॉइंट वन, यानी टेन की पावर क्या आ जाएगा माइनस वन। और इसमें ज़्यादा क्या है एसिड है, तो ये H प्लस आयन की कंसनट्रेशन है वो क्या है टेन की पावर माइनस वन है, और तो पीएच किसके इक्वल आएगी, पीएच वन के इक्वल आएगी। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, फोर्थ हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी, एन बराबर फोर एल बराबर थ्री उपकोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी? तो कौन सा सब सेल है, थ्री फोर एफ है, फोर एफ सब सेल है, और फोर एफ सब सेल के अंदर एम की वैल्यू कितनी होगी और एल की वैल्यू थ्री है, तो एम की वैल्यू क्या हो सकती है minus three minus two minus one zero plus one plus two plus three. तो सेवन ऑर्बिटल है और सेवन ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे फोर्टीन। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, थर्ड हो रहा। Seventy one, consider the following reaction, ये रिएक्शन दे रखिए, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? इसके अंदर सत्य कथन नहीं, इसके अंदर आपको देखना है निम्न में से कौन सा असत्य कथन। यहाँ पे आप क्या लिख लेना, असत्य कथन, और इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो यह है एक अंतराणविक रेडॉक्स अभिक्रिया, बिल्कुल सही है। This is the intermolecular redox reaction, क्योंकि एक एलिमेंट तो क्या हो रहा है, ये प्लस टू से किसमें जा रहा है, प्लस फोर में, ये तो क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है, क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज। एक सब्सटेंस तो क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज, और ये मरकरी प्लस टू से किसमें जा रहा है, प्लस वन में, तो दूसरा सब्सटेंस हो रहा है रेड्यूस। तो एक सब्सटेंस तो क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज, दूसरा हो रहा है रेड्यूस। तो S N C L two ऑक्सीकृत तथा A G C L two क्या हो रहा है, अपचयित होता है। इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ये क्या है, रेड्यूसिंग एजेंट है, यानी ये अपचायक है, और ये क्या हो जाएगा, प्लस टू से प्लस वन में रिडक्शन हो रहा है तो ये ऑक्सीकारक अभिकर्मक है, यानी दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, पहला भी सही है। असत्य कथन अगर अपन करेंगे तो फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसमें आपको असत्य स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है। तो this is a disproportionate reaction. Disproportionate reaction में तो क्या होता है, एक ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन होता है और उसी एलिमेंट का क्या होता है, रिडक्शन होता है। ऐसी रिएक्शंस को आप क्या कहोगे, डिस्प्रोपोर्शनेट रिएक्शन। तो फोर्थ इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन 72, वन मोल H two O two को ओ टू में ऑक्सीकृत कर रहे हो, एच टू ओ टू किसमें जाएगा, ओ टू के अंदर, या इसका चार्ज कितना है जीरो, यहाँ पे कितना है माइनस वन, तो एन फैक्टर कितना हो जाएगा पर मॉलिक्यूल टू हो जाएगा। तो इसका चार्ज है वो क्या आएगा, मोल कितना है वन, ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन टू, तो टू फैराडे, यानी टू इंटू एक फैराडे बराबर कितना होता है nine six five double zero coulomb, तो ये आ जाएगा one ninety three डबल जीरो, तो इसको आप लिख सकते हो one point nine three into ten की पावर फाइव। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? Third option is correct. Seventy three, first order reaction का टी हाफ दे रखा है, यानी आपको टी हाफ कितना दे रखा है? सिक्सटी मिनट हो रहा है। और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का टी हाफ कितना होता है? Zero point six nine three upon K. तो के इक्वल टू आपके पास क्या आएगा? Zero point six nine three upon sixty. और आपको नाइन्टी परसेंट जब रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है तो कितना टाइम लगता है इसके बारे में आपसे पूछा है, तो ये हो जाएगा two point three zero three upon T log ten base A upon ninety percent, A minus का नाइन्टी ए अपॉन हंड्रेड हो गया। तो इसको आप सोल्व करोगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी? लॉग टेन बेस टेन आएगी। इसकी वैल्यू आपके पास क्या आएगी? लॉग टेन बेस टेन आएगी और उसकी वैल्यू क्या होती है? वन होती है। तो इसको आप कैंसिल आउट करोगे, इसको कैंसिल आउट करोगे तो पॉइंट थ्री टाइम्स जाएगा। तो टी इक्वल टू क्या हो गया? सिक्सटी अपॉन पॉइंट थ्री, तो सिक्स हंड्रेड अपॉन थ्री, ये क्या हो जाएगा? टू हंड्रेड मिनट आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन से होगा? Second option is correct. Next question seventy four, हाँ क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स क्या है? आर्सेनिक सल्फाइड के स्कंदन के लिए विद्युत अपघटनों के मिलीमोल पर लीटर में कोगुलेशन वैल्यू आपको दे रखी है। ये आपको इलेक्ट्रोलाइट दे रखी है चार, इनकी कोगुलेशन वैल्यू दे रखी है और पूछा क्या कोगुलेटिंग पावर पूछी है, तो ये दोनों चीज एक ही चीज है। तो कोगुलेशन वैल्यू है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एफ फ्लोकुलेटिंग पावर या फिर कोगुलेटिंग पावर। तो जिसकी कोगुलेशन वैल्यू ज़्यादा होगी उसकी कोगुलेटिंग पावर ज़्यादा होगी। तो कोगुलेशन वैल्यू सबसे कम किसकी है? M G S O four की, तो उसकी कोगुलेटिंग पावर सबसे ज़्यादा होगी। कोगुलेशन वैल्यू सबसे कम है तो कोगुलेटिंग पावर का जो ऑर्डर होगा वो सबसे ज़्यादा किसका होगा? फोर्थ का, उसके बाद में थर्ड का, उसके बाद में सेकंड का, और सबसे कम किसका है? फर्स्ट का। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? Third option is correct. Ninety seven, एक ठोस की व्यवस्था में डब्ल्यू परमाणु है वो कहाँ पे है? जो डब्ल्यू है वो located at the corner of a cube, तो ये क्या हो जाएगा? One by eight into eight कितना हो जाएगा? वन एटम हो जाएगा। और ऑक्सीजन एटम है सेंटर ऑफ द एज, तो ये one by four into twelve है, कितना हो जाएगा? थ्री हो जाएगा। और सोडियम कहाँ पे है? सोडियम है सेंटर ऑफ द क्यूब, यानी कि घन के केंद्र पे है, तो ये क्या हो जाएगा? वन हो जाएगा। तो N A W O three ये आपके पास क्या आ जाएगा? इसका सही फॉर्मूला हो जाएगा, यानी कि सेकंड ऑप्शन is correct.
98, समतापी और उदोष्म प्रक्रम को क्रम से प्रदर्शित करने वाला पीवी मध्य आरेख है। तो ये कौन सा हो गया? समदाबी हो गया, ये आइसोबारिक, ये हो गया सम आयतनिक आइसोकोरिक, और ये क्या होता है आपका समतापी, और ये होता है एडियाबेटिक, यानी कि रुदोष्म प्रक्रम हो रहा है, ठीक है ना। इसका कॉन्सेप्ट तो पता होगा, एडियाबेटिक प्रोसेस में क्या होता है, पी वी की power gamma equal to constant, और इसमें होता है P V equal to constant. तो पी बराबर क्या होता है, के अपॉन वी की पावर गामा, और यहाँ पे पी बराबर क्या होता है, के अपॉन वी होता है। तो आपको पता है कि वी की पावर गामा है वो ज़्यादा होगा किससे, वी से, क्योंकि गामा की वैल्यू क्या होती है 1.67, 1.33 और 1.4। तो वी की पावर गामा ज़्यादा तो इसका प्रेशर कम होगा। और किसका प्रेशर कम आ रहा है, थर्ड वाले का प्रेशर कम आ रहा है, इसका मतलब थर्ड वाला क्या है, एडियाबेटिक है, और सेकंड वाला है आइसोथर्मल। तो आपका सही ऑप्शन कौन सा हो जाए, सेकंड तो है आपका आइसोथर्मल और थर्ड है एडियाबेटिक, तो fourth option is correct. Next question 99, a gas follow the ideal gas. कोई भी गैस आइडियल गैस को फॉलो करती है तो आइडियल गैस में क्या होता है, गैस के मॉलिक्यूल्स के बीच में किसी भी प्रकार का इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स नहीं होता है। तो गैस के मॉलिक्यूल्स दूर दूर होंगे, तो गैस के मॉलिक्यूल्स दूर दूर होंगे तो इसका वॉल्यूम क्या होगा, ज़्यादा होगा। वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो प्रेशर क्या होगा, कम होगा। और अगर वॉल्यूम ज़्यादा है गैस का मॉलिक्यूल्स का, इसका मतलब उसका टेम्परेचर भी क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो टी भी क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो टेम्परेचर हाई होना चाहिए, प्रेशर क्या होना चाहिए, लो होना चाहिए। High temperature and low pressure, second option is correct. Next question 100, S T P पर एक डायटोमिक गैस है, और यानी एक्स टू क्या है, डायटोमिक गैस है, और जिसके अंदर मॉलिक्यूल्स पूछे हैं, और एन टी पी पर आपको वॉल्यूम दे रखा है 2.8 लीटर है, तो इसके मोल निकाल लो आप, तो मोल कितना आएंगे, वॉल्यूम एट एन टी पी 2.8 अपॉन 22.4। और मॉलिक्यूल्स के लिए आप क्या करोगे, इसके अंदर मॉलिक्यूल्स आपको निकालने हैं, तो आप क्या करोगे, 2.8 अपॉन 22.4 इंटू एन ई, एन ई की वैल्यू क्या आएगी, सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी थ्री। इसको सोल्व करोगे तो आपके पास क्या आएगा, सेवन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी टू आ जाएगा। ये आपके पास क्या आ जाएंगे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। और नंबर ऑफ एटम्स के लिए आप देखो इसमें नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, और तो एक्स टू में एटम्स कितने हैं, टू है, तो two into number of molecules, number of molecules कितने हैं, सेवन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी टू, तो ये आ जाएगा फिफ्टीन इंटू टेन की पावर ट्वेंटी टू हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट। ठीक है, तो आई होप आपका पेपर अच्छा होगा। Thank you so much. JCLC confidence के साथ अपने हेल्थ को मेंटेन करके रखें।
Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. कैसे हैं आप लोग?
मुझे उम्मीद है कि इस समय आप मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से बिल्कुल स्वस्थ हैं, क्योंकि यही आपको आपके 17 जुलाई को होने वाले NEET एग्जाम में सफलता दिलाने के लिए जरूरी है। आपका सिलेबस समय पर पूरा करवाया गया। सिलेबस कंप्लीट होने के बाद स्टूडेंट को सिलेबस में कहां डाउट है, किस टॉपिक में डाउट है, इसकी जानकारी तभी हो सकती है जब वो अलग-अलग टेस्ट देता है। एक स्टूडेंट के मन में फिजिक्स को लेकर के न चाहते हुए भी अनजाना सा डर बना रहता है। उस डर को दूर करने के लिए आपकी अपनी CLC ने आपके फिजिक्स इको टेस्ट सीरीज करवाई, जिससे आपके फिजिक्स के कॉन्सेप्ट क्लियर हुए। कहीं आपको कोई डाउट रहा तो आपने उसे बैठ करके डाउट को क्लियर कर लिया बेटा। उसके बाद CLC की एक यूनिक टेस्ट सीरीज है, बायोकेम टेस्ट सीरीज, वो आपकी करवाई गई, जिसमें CHEMISTRY के और बायोलॉजी के क्वेश्चंस थे। आपने उन टेस्ट के माध्यम से अपनी CHEMISTRY और बायोलॉजी को अच्छे से कवर किया, अच्छे से रिवाइज किया। इन टेस्ट सीरीज के बाद बच्चों के लिए पूरा सिलेबस दोबारा से रिवाइज तभी हो सकता था जब आपको एक और टेस्ट सीरीज करवाई जाती। और इसी क्रम में आपकी अपनी CLC ने आपको दिया DCM test series, daily cum major test, जिसके माध्यम से आप फिजिक्स, CHEMISTRY, जूलॉजी, बॉटनी इन चारों सब्जेक्ट को अच्छे से रिवाइज कर पाए। फिर भी कहीं कोई आपके डाउट रह गया, कोई समस्या रह गई, किसी टॉपिक में कोई प्रॉब्लम रह गई, तो आपको कंटिन्यूअस डाउट काउंटर प्रोवाइड करवाए गए। आपके नाइट कैंप लगा, लगाए जा रहे हैं। नाइट कैंप में टीचर्स आपके साथ रात को बैठते हैं, आपका कोई डाउट हो तो आपको वो डाउट क्लियर करवाए जाते हैं। ठीक है, अब फाइनली स्टूडेंट को पूरे सिलेबस से गो थ्रू करवाने के लिए दंगल टेस्ट सीरीज शुरू की गई है। आपने अब तक 4 दंगल टेस्ट दे दिए हैं बेटा, कुल 10 दंगल आपको देने हैं। 4 आपके पूरे हो गए, 6 दंगल अभी बाकी हैं। फाइनल दंगल, फाइनल दंगल जो होगा, 11वां दंगल जो होगा वो 17 जुलाई को है बेटा। और उस 17 जुलाई के दंगल को जीत के आना है, जीत के आना है बेटा, जीत के आना है। यही बोस का सपना है जो आपको पूरा करना है।
वही इंसान सफलता प्राप्त करता है जिसकी रगों में खून के साथ साथ जुनून दौड़ता है। हारना नहीं है छोरे छोरियों, जीतना है 17 जुलाई का दंगल, जीतना है बेटा। ठीक है बेटा, मैं आज आपके साथ आपके दंगल टेस्ट सीरीज में ऑर्गेनिक CHEMISTRY का जो पेपर था उसको डिस्कस करने जा रहा हूं। शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 74 आपके पास ऑर्गेनिक CHEMISTRY यहां से स्टार्ट हो रही है। क्वेश्चन आपके पास है Williamson ether synthesis is, Williamson ether संश्लेषण क्या है? विलियमसन ईथर सिंथेसिस में आपको यूज करना होता है बेटा alkyl halide plus alkoxide ion, sodium alkoxide, potassium alkoxide, ये आप यूज करते हैं। अब ये रिएक्शन किस टाइप की है आपसे ये पूछा है, तो ये एज ए न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक करके इसको यहां से रिलीज करता है। इस रिएक्शन को बोला जाता है विलियमसन ईथर सिंथेसिस। अब ये मैकेनिज्म आपको बतानी है कौन से टाइप की है। तो ये मैकेनिज्म कौन सी होती है बेटा? SN2 type का मैकेनिज्म है, SN2 mechanism है ये, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? फोर्थ आंसर आ जाएगा, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। ठीक है बेटा। 75, निम्नलिखित में से कौन सा SN1 के प्रति क्रियाशीलता का सही क्रम है? Which of the following is correct order of reactivity towards SN1? देखें यहां पर हम पहले ऑप्शन की बात करें, ये विनाइल क्लोराइड है और यहां पर आपके पास एलाइल क्लोराइड है। Vinyl chloride SN1 reaction show नहीं करता है, SN2 reaction भी शो नहीं करता है, तो पहला ऑप्शन रॉन्ग हो जाएगा। विनाइल क्लोराइड में SN1 SN2 reaction नहीं होती है, तो ये रिएक्टिविटी ऑर्डर रॉन्ग है। यहां देखें हम इसको चेक करेंगे, 1 डिग्री अगर मैं इसको रिलीज करूंगा तो यहां कार्बोकेटाइन 1 डिग्री बनेगा और इसको रिलीज करूंगा तो यहां कार्बोकेटाइन क्या बनेगा बेटा, 3 डिग्री बनेगा। 1 डिग्री कार्बोकेटाइन के respect 3 degree carbocation more stable होता है और SN1 का जो रिएक्टिविटी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन, तो ये ऑप्शन भी आपके पास रॉन्ग हो जाएगा।
थर्ड की बात करें, थर्ड में देखिए आप, थर्ड में आपके पास है बेंजाइल क्लोराइड और यहां पर है आपके पास क्लोरोबेंजीन। क्लोरोबेंजीन में एस एन वन रिएक्शन नहीं होगी, बेंजाइल क्लोराइड में जो कार्बोकेटाइन बनेगा वो रेजोनेंस के थ्रू स्टेबल हो जाएगा, फास्ट रिएक्शन हो जाएगी, तो ये ऑर्डर बिल्कुल करेक्ट है। फोर्थ के देखें, chlorobenzene S N one reaction show नहीं करेगा, तो यहां पर ये भी ऑप्शन चला जाएगा। तो आपके पास आंसर क्या रहा बेटा? Third answer. क्या चेक करना आपको इसमें? S N one reactivity check करना है, और एस एन वन रिएक्टिविटी के लिए क्या चेक करना होता है? Rate of S N one reaction directly proportional stability of carbocation. Stability of carbocation, stability same है तो हम क्या चेक कर सकते हैं? लीविंग ग्रुप एबिलिटी चेक कर सकते हैं। आपको एक रिएक्शन दे रखी है, तो पहले तो हम देखते हैं रिएक्शन कौन सी है। देखो आप देखो बेटा, यहां पर ये फर्स्ट कौन सा रिएक्शन है आपको दिखाई दे रहा है, फिनॉल चैप्टर से है, ये कॉल्बे रिएक्शन है। और यहां पर जब आप इस प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं, कॉल्बे रिएक्शन को जब आप कंप्लीट करते हैं, तो आपको प्रोडक्ट ए क्या मिलने वाला है? सैलिसिलिक एसिड। क्या मिलेगा बेटा? सैलिसिलिक एसिड, फिनॉल चैप्टर से। अब इसमें आपको क्या करना है? एसिटाइलेशन कंप्लीट करवाना है। क्या कंप्लीट करवाना है? एसिटाइलेशन। तो एसिटाइलेशन, फिनोलिक ग्रुप का एसिटाइलेशन कंप्लीट हो जाएगा। प्रोडक्ट क्या बनेगा? एस्पायरिन। ये बी प्रोडक्ट बना, ये आपके पास ए था। बात समझ में आ रही है बेटा? फिनॉल चैप्टर में पहला पार्ट क्या है? कॉल्बे रिएक्शन है। कॉल्बे रिएक्शन से आपको क्या मिलता है? सैलिसिलिक एसिड मिलता है, ए, ये ए। और इसके बाद इसमें एसिटाइलेशन करवाया, एसिटाइलेशन करवाने से क्या बना? एस्पायरिन। अब आपको चेक करना है आइडेंटिफाई करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन की आपको पहचान करनी है बेटा। बी का उपयोग दर्द निवारक के रूप में होता है, B is used as an analgesic, तो एस्पायरिन एनाल्जेसिक की फॉर्म में यूज होता है। करेक्ट पूछा था तो आपके पास यही आपका आंसर है। आंसर क्या है? फर्स्ट है। बी को चेक करें, हम चेक तो कर ही लेते हैं। B does not react with sodium bicarbonate, B sodium bicarbonate के साथ क्रिया नहीं करता है। ये बी है, सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्शन करेगा क्योंकि इसमें C W H group present है, करेगा। तो यहां लिखा है डज not, ये रॉन्ग हो गया बेटा।
Both A and B contains phenolic functional group. A तथा बी दोनों में फिनोलिक क्रियात्मक समूह है। बेटा ए में तो फिनोलिक ग्रुप है लेकिन बी में फिनोलिक ग्रुप नहीं है, तो ये भी आंसर नहीं आएगा। A is salicyl aldehyde, A salicyl aldehyde नहीं है, ए क्या है आपके पास? सैलिसिलिक एसिड है। तो आपके पास आंसर फोर्थ में नहीं आएगा, आंसर क्या आ गया आपके पास? फर्स्ट आंसर आ गया। निम्नलिखित अभिक्रियाओं में सही अभिक्रिया उत्पाद की पहचान करनी है, करेक्ट रिएक्शन प्रोडक्ट हमें चेक करना है बेटा। देखिए पहला पार्ट क्या है, PCC, pyridinium chlorochromate. PCC carbon carbon double bond को ऑक्सीडाइज नहीं करता है, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड का ऑक्सीडेशन नहीं करेगा। तो अगर मैं इसकी रिएक्शन पीसीसी से करवाऊंगा तो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड में कहीं कोई चेंज नहीं आएगा, तो चेंज नहीं आएगा। प्राइमरी अल्कोहल ऑक्सीडाइज होगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसमें ये प्रोडक्ट बनना चाहिए और प्रोडक्ट आप देखें ये बना रखा है और आपसे पूछा है करेक्ट रिएक्शन प्रोडक्ट, तो ये तो करेक्ट नहीं है, आंसर ऐसा आना चाहिए था, ये आंसर नहीं है बेटा आपके पास। ठीक है, बात समझ में आ गई। सेकंड की बात करें, C six H five C O C L H two palladium और साथ में आपको प्रोवाइड करवाया गया है B A S O four, C O C L दे रखा है, H two palladium B A S O four. Reaction कौन सी नेम रिएक्शन है? रोजेनमुंड रिडक्शन है। रोजेनमुंड रिडक्शन में ये ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एल्डिहाइड ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है बेटा। अब देखो क्या ऐसा आंसर है क्या, देखो ये नहीं है, यहां गड़बड़ है ना, सी एस टू, यहां सी एस टू है, सी एस टू नहीं, बेंजल्डिहाइड बनना चाहिए, ये भी आपके पास इनकरेक्ट है, आपको करेक्ट चेक करना था। थर्ड देखें, C S three C H two C O N H two N A O H plus B R two, N A O H plus, कौन सी रिएक्शन है बेटा, कौन सी नेम रिएक्शन है? Hofmann degradation, Hofmann degradation, Hofmann bromamide reaction, Hofmann hypobromite reaction. तो इस प्रोसेस में आपको क्या करना होता है, कार्बन चेन को डिग्रेड करना है। तो आपके पास यहां पर आंसर आएगा C S three C H two N H two, ethyl amine, और ये इथाइल अमाइन दे रखा है। आंसर कौन सा आ गया बेटा आपके पास?
आंसर थर्ड करेक्ट पूछा था ना आपसे, सही आंसर थर्ड आ रहा है। ठीक है, फोर्थ को चेक कर लेते हैं। फोर्थ देखें आप ध्यान से, ये कंडीशन किसके लिए दे रखी है आपको? वॉल्फ किश्नर रिडक्शन दे रखा है बेटा। वॉल्फ किश्नर रिडक्शन में एल्डिहाइड कीटोन को किसमें कन्वर्ट करते हैं? हाइड्रोकार्बन में, और यहां अल्कोहल है जो कि रॉन्ग है। तो आंसर क्या आएगा आपके पास? थर्ड आंसर आ जाएगा। इसमें भी आपको सही कथन की पहचान करनी है, करेक्ट स्टेटमेंट आपको चेक करना है। टू क्लोरोब्यूटेन, टू क्लोरोब्यूटेन प्रकाशिक समावयवता दर्शा सकता है। Two chlorobutane can show optical isomerism, बिल्कुल सही है, क्योंकि यहां पर क्या प्रेजेंट है? Chiral atom, single chiral atom, single chiral atom present है, वन कायरल एटम आपके पास है, और किसी भी कंपाउंड में सिंगल कायरल एटम प्रेजेंट हो तो वो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करता है बेटा, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। तो आपसे सही कथन पूछा था, इसका आंसर फर्स्ट आ गया। आंसर क्या आ गया बेटा? फर्स्ट आ गया। बाकी तीनों देख लेते हैं हम। But two yne, but two yne ज्यामितीय समावयवता दर्शा सकता है, कैन शो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, गलत है। एल्काइन में यहां पर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसमें आप डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन नहीं बना सकते हैं। Third, these two, these two are metamers, wrong है। These two are, are not metamers, these are functional isomers, functional isomers. और यहां क्या लिखा है? मेटामर्स, तो ये गड़बड़ हो गया। D plus glucose and D minus fructose are enantiomers, ये भी रॉन्ग है। These two are, are not enantiomer, these two are functional isomers, functional isomers. तो आंसर क्या है बेटा आपके पास? फर्स्ट आंसर आ गया। ठीक है, सही कथन, इसमें भी आपको करेक्ट स्टेटमेंट को ही चेक करना है, सही कथन ही आपको पहचानना है। Terylene is an addition polymer. Terylene को अगर हमें बनाना है तो ये कंडीशन हमें यूज करनी होगी।
Terephthalic acid, ethylene glycol, इसको पॉलीमराइज करेंगे आप तो आपके पास ये प्रोडक्ट बनेगा। ये तो आंसर आएगा। इसको बोलते हैं टेरिलीन और डेक्रोन। अब चेक करें, Terylene is an addition polymer, wrong. Terylene addition नहीं, कंडेंसेशन पॉलीमर है। फर्स्ट ऑप्शन रॉन्ग हो गया। टेरिलीन योगात्मक बहुलक नहीं है बेटा। एथिलीन ग्लाइकोल तथा टरथैलिक अम्ल टेरिलीन के एकलक हैं। Ethylene glycol and terephthalic acid are monomers of terylene, बिल्कुल करेक्ट। टेरिलीन एक समबहुलक है, Terylene is a homopolymer, wrong. Terylene homopolymer नहीं है, इसके मोनोमर डिफरेंट है। मोनोमर डिफरेंट हो तो उसे हेट्रोपॉलीमर या कोपॉलीमर बोला जाता है। तो यहां पर ये रॉन्ग हो जाएगा, होमोपॉलीमर नहीं है बेटा। यहां पर एडिशन पॉलीमर नहीं है, यहां पर ये होमोपॉलीमर नहीं है। Terylene is a polyamide, Terylene polyamide नहीं है। टेरिलीन को हम क्या कहने वाले हैं? पॉलिस्टर। टेरिलीन किस कैटेगरी का है? पॉलिस्टर कैटेगरी का है। तो यहां पर ये वर्ड भी रॉन्ग हो रहा है। इसका मतलब आपके पास आंसर कौन सा जाएगा बेटा? आंसर सेकंड चला जाएगा। आपको एक रिएक्शन दे रखी है, उसमें मेजर प्रोडक्ट आपको चेक करना है। रिएक्शन का टाइप पहले तो आइडेंटिफाई करो। ये रिएक्शन इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है, इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रिया है। इसमें पहले H plus का एडिशन होगा, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बनेगा। हमें कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी कंसीडर करनी है। More stable carbocation is used to form a major product. ठीक है, देखें अगर मैं यहां पर पहले H plus का एडिशन करता हूं तो इस तरह से मुझे एक कार्बोकैटायन मिलेगा। ये कार्बोकैटायन रेजोनेंस के थ्रू स्टेबलाइज है। अब ये इस पर अटैक करेगा और आंसर ही आ जाएगा।
देख लें बेटा, रिएक्शन कौन से टाइप का है ये भी आपको याद करना है। आपके NEET एग्जाम में दोनों तरह से क्वेश्चन पूछे हुए हैं बेटा। रिएक्शन दे करके आपसे पूछा जा सकता है identify type of reaction, electrophilic addition, nucleophilic addition, free radical addition, free radical substitution, nucleophilic substitution. तो आपको रिएक्शन के टाइप का भी अच्छे से नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी में भी है, जब आप इलेवेंथ क्लास में स्टार्टिंग करते हैं ऑर्गेनिक CHEMISTRY की, तो वहां पर भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए रिएक्शन का टाइप क्या है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन है, रिडक्शन रिएक्शन है, डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है, एडिशन है, एलिमिनेशन है, एडिशन का टाइप क्या है, एलिमिनेशन का टाइप क्या है, सब्स्टिट्यूशन है तो सब्स्टिट्यूशन का टाइप क्या है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए बेटा। तो पहले हमें कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी, उसके बाद आंसर। तो आपके पास आंसर इस क्वेश्चन में कौन सा आ जाएगा बेटा, सेकंड आंसर आ जाएगा, ठीक है। मुख्य उत्पाद, एक रिएक्शन आपके पास और आपको मेजर प्रोडक्ट बनाना। आप देखें Br2 के साथ मैंने सनलाइट प्रोवाइड करवाई है और हैलोजन के साथ सनलाइट है, तो आपका फोकस कहां होना चाहिए, फ्री रेडिकल फॉर्मेशन पर फोकस होना चाहिए। तो यहां पर मुझे मिलने वाला है ब्रोमीन फ्री रेडिकल। तो ये इसके साथ कौन सी रिएक्शन शो करेगा बेटा, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन। कौन सी रिएक्शन शो करेगा, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यहां पर शो करने वाला है। अब आपको इसमें चेक ये करना होगा कि कौन सा फ्री रेडिकल स्टेबल हो सकता है। देखो मैं आपको यहां पर कुछ एक फ्री रेडिकल बना के बताता हूं। देखो ये सारे फ्री रेडिकल पॉसिबल हैं। अब हमें देखना है इनमें से मोस्ट स्टेबल फ्री रेडिकल कौन सा है। इन दोनों को तो छोड़ दो, उसका रीजन है ये बॉन्ड स्ट्रांग होते हैं बेटा। ये दोनों बॉन्ड क्या है, स्ट्रांग बॉन्ड है। Strong bond easily free radical में कन्वर्ट नहीं होने वाले, तो ये ऑप्शन तो रिजेक्ट हो गए। 2 degree free radical resonance, 2 degree free radical without resonance, 3 degree free radical resonance, 1 degree free radical without resonance. Without resonance को भी रिजेक्ट कर देते हैं, विदाउट रेजोनेंस को भी हम रिजेक्ट कर देते हैं। 2 degree free radical with resonance, 3 degree free radical with resonance, तो आपके पास ये कौन सा रहेगा, मोस्ट स्टेबल, इसको भी हम छोड़ देते हैं। ये कौन सा रहेगा आपके पास, मोस्ट स्टेबल। तो ये मोस्ट स्टेबल फ्री रेडिकल आपको प्रोडक्ट फॉर्मेशन में हेल्प करने वाला। मेजर प्रोडक्ट पूछा है बेटा मैंने आपसे, क्या पूछा है, मेजर प्रोडक्ट पूछा है। तो आंसर कौन सा आ जाएगा आपके पास, थर्ड आंसर आ जाएगा। यहां से कौन सा आंसर आएगा आपके पास, थर्ड आंसर आएगा।
ठीक है, रिएक्शन का टाइप समझ में आ गया, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन। कौन सी पोजीशन? एट एलाइलिक और at benzylic if benzylic carbon is available. असत्य कथन की पहचान करो, आइडेंटिफाई इनकरेक्ट स्टेटमेंट, ये आपको चेक करना है। अमीनो अम्ल में COOH तथा NH2 समूह होते हैं। Amino acid contain COOH and NH2 group. एक अमीनो एसिड को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, नेचुरल अमीनो एसिड, इसमें ये दोनों ग्रुप प्रेजेंट है। ये तो करेक्ट स्टेटमेंट है और हमें क्या चेक करना है? इनकरेक्ट स्टेटमेंट चेक करना है, तो ये आपका आंसर नहीं हो सकता, फर्स्ट आंसर आपका नहीं हो सकता। Second, nucleoside contains pentose sugar and H3PO4। Nucleoside में H3PO4 नहीं होता है, पेंटोज शुगर के साथ में क्या कनेक्ट होता है? नाइट्रोजन बेस, पिरिमिडिन बेस हो सकता है, प्यूरिन बेस हो सकता है। तो एक न्यूक्लियोसाइड को हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, H और OH दोनों में से कोई भी होगा, ये डिपेंड करेगा पेंटोज शुगर कौन सा है। तो ये यूनिट है आपके पास न्यूक्लियोसाइड की, इसमें H3PO4 नहीं है बेटा। इनकरेक्ट स्टेटमेंट था तो आपके पास आंसर आ गया सेकंड, क्योंकि स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। ठीक है, थर्ड देख लेते हैं। In sucrose glycoside linkage is present between C1 of alpha D glucose and C2 of beta D fructose. ये बिल्कुल सही है, सुक्रोज के में जो ग्लाइकोसाइड बॉन्ड है वो अल्फा डी ग्लूकोज का C1 carbon, beta D glucose का C2 carbon आपस में कनेक्टेड होते हैं थ्रू ग्लाइकोसाइड बॉन्ड। तो ये एक स्टेटमेंट कैसा है? करेक्ट स्टेटमेंट है। आपको इनकरेक्ट देखना था तो ये आपका आंसर नहीं हो सकता है। फ्रक्टोज एक अपचायक शर्करा है, fructose is a reducing sugar, ये भी आपके पास बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, तो ये भी आपका आंसर नहीं हो सकता है। ठीक है बेटा, निम्नलिखित में से कौन सा प्रति अम्ल नहीं है? Which of the following is not an antacid, is not an antacid.
एलिटेम, एलिटेम एंटासिड नहीं है, आर्टिफिशियल स्वीटनिंग एजेंट है। तो आपसे पूछा था not an antacid, answer first आ जाएगा, आंसर में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। एलिटेम एंटासिड नहीं है, आर्टिफिशियल स्वीटनिंग एजेंट है। रेनिटिडीन एंटासिड है, सिमेटिडीन एंटासिड है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंटासिड का काम करता है। आंसर क्या आ गया आपके पास? First answer. एक कंपाउंड दिया आपको C S three C O C H C S three and C S three. आपसे पूछा है आईयूपीएसी नेम, तो सबसे पहले आप कार्बन चेन सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद नंबरिंग करेंगे, नंबरिंग रूल को यूज करेंगे वन टू थ्री फोर। यहां पर नंबर थर्ड पर क्या प्रेजेंट है? मिथाइल, थ्री मिथाइल, फोर कार्बन है, butane two one, three methyl butane two one, three methyl butane two one. Answer कौन सा आ जाएगा बेटा आपके पास? थर्ड आंसर आ जाएगा। ठीक है, मुख्य उत्पाद के रूप में alkyl isocyanide gives alkyl isocyanide as a major product. तो एल्काइल हैलाइड को अगर आप AgCN के साथ रिएक्ट करवाते हैं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है और प्रोडक्ट बनता है आइसोसाइनाइड। क्यों बनता है? क्योंकि सिल्वर साइनाइड में कोवेलेंट नेचर है, तो एज ए न्यूक्लियोफाइल यहां पर कौन अटैक करने वाला है? नाइट्रोजन अटैक करने वाला है। सेकंड की बात करें, ये एक नेम रिएक्शन है अमाइन चैप्टर में आपके पास, कार्बाइल अमाइन रिएक्शन, या आप इसे कह सकते हैं आइसोसाइनाइड टेस्ट, प्राइमरी अमाइन को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। तो यहां पर भी आपको क्या मिलने वाला है? आइसोसाइनाइड ही मिलने वाला है। अगर हम आर एक्स में KCN को ऐड कर रहे हैं तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा और प्रोडक्ट क्या बनेगा? साइनाइड बनेगा। क्यों? KCN कैसा है, NaCN कैसा है, आयनिक नेचर का है, तो यहां पर कार्बन एक बेटर न्यूक्लियोफाइल है और कार्बन कार्बन बॉन्ड एक स्ट्रांग बॉन्ड यहां पर बनने वाला है। तो आइसोसाइनाइड बनना चाहिए था, तो आपके पास फर्स्ट और सेकंड में आइसोसाइनाइड बन रहा है। आंसर कौन सा चला जाएगा बेटा? फोर्थ। आंसर कौन सा चला जाएगा बेटा? फोर्थ आंसर चला जाएगा। बात समझ में आ गई? AgCN में आइसोसाइनाइड बनता है, कार्बाइल अमाइन रिएक्शन में आइसोसाइनाइड बनता है, KCN के केस में साइनाइड बनता है बेटा।
सेक्शन बी के जो ऑर्गेनिक CHEMISTRY के क्वेश्चन है उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। Ethyl alcohol phosphorus plus iodine, तो आपके पास एक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हुई और इस न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन से आपको क्या मिला यहां पर? इथाइल आयोडाइड। क्या मिलेगा? Ethyl iodide nucleophilic substitution reaction, S N two process होता है बेटा इसके अंदर, ठीक है। अब इसमें मैग्नीशियम प्लस ईथर आप यूज कर रहे हैं तो बी आपके पास क्या आने वाला है? Grignard reagent. बी आपके पास क्या आएगा? Grignard reagent. और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को जब आप यूज करेंगे फॉर्मेल्डिहाइड के साथ और उसके बाद आप इसका हाइड्रोलाइसिस करवा देंगे तो Grignard reagent plus formaldehyde primary alcohol का फॉर्मेशन करता है, Grignard reagent plus other aldehyde secondary alcohol का फॉर्मेशन करता है, Grignard reagent plus ketone tertiary alcohol का फॉर्मेशन करता है। तो यहां पर प्राइमरी अल्कोहल का फॉर्मेशन होने वाला है। ये इस पर अटैक करके इसको यहां ट्रांसफर करेगा और ये यहां से H plus gain करेगा, तो C S three C H two C H two O H, ये एज ए न्यूक्लियोफाइल यहां पर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होगी। यहां पर कौन सा प्रोसेस होगा? Nucleophilic addition. बाद में इस O का क्या हो जाएगा? प्रोटोनेशन हो जाएगा। ये आंसर आ रहा है आपके पास C, one two three, propane one ol. Answer क्या आ जाएगा? थर्ड। पहला एस एन टू रिएक्शन करवाना है, फिर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मेशन है और लास्ट में आपको क्या करना है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन करना है। एनसीईआरटी में डायरेक्ट दे रखा है एल्काइल साइनाइड, ये आपके पास क्या है? DIBAL H, di isobutyl aluminium hydride. और इस केस को अगर हम यूज करेंगे तो आपके पास आंसर क्या आएगा बेटा? फोर्थ आंसर आ जाएगा, ठीक है, 88। अब इस रिएक्शन को देखो, अगर मैं C S three C H double bond C H two में diluted H two S O four add करता हूं तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होगा और आपको यहां पर प्रोडक्ट मिलेगा अल्कोहल। कौन सा प्रोसेस होगा? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, अल्कोहल प्रोडक्ट मिल जाएगा, ठीक है। पहले कार्बोकेटाइन बनेगा, बाद में अल्कोहल बन जाएगा।
अब आपको क्या करना है, इसमें कॉपर ऐड करना है 573 केल्विन। कौन सा प्रोसेस हो रहा है, याद आ रहा है? प्राइमरी अल्कोहल में कॉपर ऐड करके हीट करेंगे तो आपको क्या करना है, एल्डिहाइड फॉर्मेशन करना है। सेकेंडरी अल्कोहल है, कीटोन फॉर्मेशन करना है। टर्शरी अल्कोहल के केस में एल्कीन बनता है। और ये आपके पास एनसीईआरटी में हेडिंग क्या है, डीहाइड्रोजिनेशन। सेकंड आंसर, कौन सा आंसर आ गया बेटा आपके पास? सेकंड आंसर आ गया, ठीक है। 89 आपके सामने एक रिएक्शन दे रखी है और आपको इसका नेम आइडेंटिफाई करना है। इस कंडीशन को यूज करते हैं तो ये कौन सा बन जाता है, क्लीमेंशन रिडक्शन बन जाता है बेटा, ठीक है। Most stable, most acidic, sorry most acidic compound है तो carboxylic, phenol, alcohol, alkyne. Most acidic कौन सा हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड। एसिडिक स्ट्रेंथ की अगर अपन नॉर्मल कंडीशन की बात करें तो R S O three H normal condition में, carboxylic acid, phenol, alcohol, water, alcohol और एल्काइन। तो कार्बोक्सिलिक एसिड आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों के अगर कहीं कोई डाउट है तो वो आपका डाउट क्लियर हो गया होगा बेटा। हमें 17 जुलाई वाला दंगल जीतना है किसी भी हालत में, ये जुनून पैदा करो बेटा, एनसीईआरटी अच्छे से रीडिंग करते चले जाओ। Thank you, जय CLC.
हेलो स्टूडेंट्स, मैं Narottam Jangid, team chemistry, team CLC। स्वागत है आपका CLC की दंगल टेस्ट सीरीज में। आज हो चुकी है 9 जुलाई, ठीक है ना, और दंगल नंबर 4। उम्मीद आपका पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा। अपन इनऑर्गेनिक पार्ट का सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। तो स्टूडेंट कोई क्वेश्चन गलत हुआ है तो इसको आप करेक्ट करो यहाँ पर VIDEO SOLUTION के माध्यम से। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर Na2CO3 can be manufactured by Solvay process. Student Solvay process का क्वेश्चन एस ब्लॉक में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। इसमें ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि कई बार तो ऐसा क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं कि सॉल्वे प्रोसेस किसके लिए काम में लेते हैं। तो स्टूडेंट ये ध्यान रखना, ये सोडियम कार्बोनेट के फॉर्मेशन के लिए काम में लेते हैं। ऑप्शन में generally sodium carbonate, potassium carbonate, sodium bicarbonate, potassium bicarbonate, इस टाइप के जो है ऑप्शंस आपको मिलते हैं। तो आंसर कौन सा जाता है उसमें, सोडियम कार्बोनेट। लेकिन इस मेथड के द्वारा अपन पोटेशियम कार्बोनेट का फॉर्मेशन नहीं कर पाते हैं। तो स्टूडेंट ये क्वेश्चन जो काफी फेमस क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको समझो आप एक बार। देखो इसमें अपन रॉ मटेरियल सॉल्वे प्रोसेस में लेते हैं अमोनिया, वाटर और CO2, ठीक है ना स्टूडेंट्स। यहाँ पर ये रॉ मटेरियल के रूप में स्टार्टिंग में अपन इनकी रिएक्शन करवाते हैं। यहाँ पर स्टूडेंट बनता क्या है, सो है ना, अमोनियम बाइकार्बोनेट बनता है। क्या बनता है? Ammonium bicarbonate. जब अपन अमोनिया की वाटर की और CO2 की रिएक्शन करवाते हैं तो सबसे पहले क्या बनता है? Ammonium bicarbonate. ये अमोनियम बाइकार्बोनेट की फर्दर अपन रिएक्शन करवाते हैं स्टूडेंट्स, अमोनियम बाइकार्बोनेट की फर्दर अपन ब्राइन के साथ में रिएक्शन करवाते हैं तो स्टूडेंट ये अपना प्रोडक्ट कन्वर्ट हो जाता है सोडियम बाइकार्बोनेट के अंदर। किसमें कन्वर्ट हो जाता है? Sodium bicarbonate. और ये सोडियम बाइकार्बोनेट है ना, जो है ना बाई प्रोडक्ट यहाँ पर अमोनियम क्लोराइड के साथ में क्या होता है, लेस सोल्यूबल, और लेस सोल्यूबल होने के कारण इसको सेपरेट किया जा सकता है। Due to less solubility it can be separated and after calcination, calcination के बाद में ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है स्टूडेंट, Na2CO3 के अंदर। इस टाइप से अपने को सोडियम कार्बोनेट मिलता है। तो सोडियम कार्बोनेट कैसे मिला ये तो समझ में आ गया, लेकिन अपन इस मेथड से पोटेशियम कार्बोनेट क्यों अपन प्राप्त नहीं कर सकते? मतलब अपन KCl के साथ में यहाँ पर रिएक्शन करवा के KHCO3 तो बना लेंगे, लेकिन स्टूडेंट KHCO3 जो है वो क्या होता है, वाटर में मोर सोल्यूबल, और सोल्यूबल होने के कारण इसको अपन सेपरेट नहीं कर पाएंगे और कैल्सिनेशन के द्वारा अपन K2CO3 नहीं बना पाएंगे। तो स्टूडेंट सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि K2CO3 अपन इसलिए नहीं बना पाते हैं क्योंकि K2CO3 बनाने के लिए आपको यहाँ पर प्रोडक्ट कौन सा मिलना चाहिए था, KHCO3। लेकिन स्टूडेंट KHCO3 क्या होता है, मोर सोल्यूबल, मोर सोल्यूबल, और सोल्यूबल होने के कारण अपन इसको सेपरेट नहीं कर पाएंगे, और सेपरेट नहीं कर पाएंगे तो पोटेशियम कार्बोनेट नहीं बन पाएगा। तो आंसर कौन सा होगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं students. Question number 52, the correct order of electron affinity boron, carbon, nitrogen, oxygen. Students ये वाला जो क्वेश्चन है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का, पीरियोडिक टेबल में सेकंड पीरियड का इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का ऑर्डर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। ये ऑर्डर आपको जरूर याद रखना चाहिए, ठीक है ना। अगर अपन बात करें स्टूडेंट इसमें जो गिवन चार एलिमेंट है वो कौन कौन से, बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। तो आपको एक तो ऑक्सीजन दे रखा है स्टूडेंट्स, ठीक है ना, और क्या दे रखा है आपको, नाइट्रोजन दे रखा है, और क्या दे रखा है आपको बोलो, कार्बन दे रखा है, है ना। तो ऑक्सीजन के ठीक बाद में कौन आएगा, कार्बन आएगा, और आपको कौन दे रखा है स्टूडेंट्स, बोरोन, तो ये तीन नंबर पे आएगा, और सबसे कम जो है वो किसके अंदर आएगा बोलो, चार। तो आप ये कह सकते हो कि ऑक्सीजन, उसके बाद कार्बन, उसके बाद बोरोन और उसके बाद नाइट्रोजन। ये ऑर्डर किसमें दे रखा है student, option number third, very important. Second period के इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का ऑर्डर आप ये जरूर ध्यान रखिए, काफी इंपॉर्टेंट है। Next question student 53, boron, carbon, nitrogen, fluorine का सेकंड आईपी का ऑर्डर क्या होगा?
तो स्टूडेंट अपन बात करें boron, carbon, nitrogen and fluorine, तो आप अगर इसके, जब ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे, यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन क्या है student, two S two two P one, यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन क्या है two S two two P two, यहाँ पर क्या है two S two two P three, है ना, यहाँ पर क्या हो गया two S two two P five. अगर अपन ये कहते हैं कि पहला इलेक्ट्रॉन जब रिलीज हुआ, पहला इलेक्ट्रॉन जब रिलीज हुआ तो एसोसिएटेड एनर्जी क्या होगी, I P one, और यहाँ पर ये एटम किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, boron plus, carbon plus, nitrogen plus, fluorine plus. Configuration क्या रहेगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर तो टू एस टू रहेगा और यहाँ पर क्या रहेगा two S two two P one, और यहाँ पर रहेगा two S two two P two, और यहाँ पर क्या रहेगा student two S two two P four. तो अपन जानते हैं कि यहाँ पर ये बेरिलियम जैसा कॉन्फ़िगरेशन हो गया, तो आपको पता है कि एक्सपेक्टेड से मोर आईपी होगा, ठीक है ना, और इस साइड में जाने पर अपन जानते हैं जेड इफेक्टिव बढ़ेगा तो आईपी बढ़ेगा। तो स्टूडेंट सबसे ज्यादा आईपी किसका होगा, फ्लोरीन का। सेकंड आईपी की बात करें, और उसके बाद में कौन आएगा स्टूडेंट्स, नाइट्रोजन आएगा, और उसके बाद में कौन आएगा, बोरॉन, और उसके बाद में कौन आएगा, सबसे लिस्ट पे कौन आएगा, कार्बन। तो सबसे ज्यादा फ्लोरीन हो गया, उसके बाद नाइट्रोजन हो गया, उसके बाद बोरॉन और उसके बाद carbon. Answer will be third. तो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं students. Question number 54, the correct order of bond order in the following species. Students अगर अपन बात करें अपने को स्पीसीज दिए O2 minus, O2 plus और O2 plus two, तो अपन जानते हैं स्टूडेंट O2 के अंदर दो इलेक्ट्रॉन ABMO में होते हैं। पाई स्टार ABMO के अंदर O2 के अंदर दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसके अंदर 16 इलेक्ट्रॉन स्पीसीज O2 की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब यदि अपन बात करें तो यहाँ पर तो इलेक्ट्रॉन कितने हैं बोलो स्टूडेंट, 17, और यहाँ पर 16 से कम हो गए अपने पास 15 इलेक्ट्रॉन, और यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन है, 14 इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन जब ABMO के स्टूडेंट्स माइनस होते हैं तो डिस्टेबलाइजेशन होता है, अगर ABMO के इलेक्ट्रॉन माइनस होते हैं तो डिस्टेबलाइजेशन होता है या स्टेबलाइजेशन होता है, स्टेबलाइजेशन होता है। तो अगर स्टूडेंट आप ये बात करें O2 minus की, तो यहाँ पर तो ABMO electron बढ़ रहा है, बॉन्ड ऑर्डर यहाँ पर कितना आएगा स्टूडेंट्स, six minus three by two. अगर अपन बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर कितना होगा, एक इलेक्ट्रॉन माइनस होगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन माइनस होगा, ठीक है ना। तो आप ये कहोगे six minus one by two, और यहाँ पर कितना होगा student, six minus zero by two, ठीक है ना। तो यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा स्टूडेंट, 3, और यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा 2.5, और यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा 1.5। तो बॉन्ड ऑर्डर का इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछा है, तो अपना आंसर कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट, फर्स्ट, ठीक है ना। Next question, question number 55, which of the following species have undistorted octahedral structure. Student ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि कई बार जो है वो ये क्वेश्चन जो है आपको कंफ्यूज करता है। अनडिस्टोर्टेड का मतलब परफेक्ट, डिस्टोर्टेड का मतलब होता है कि डिफॉर्म्ड, ठीक है ना।
और अपन डिस्टोर्टेड का मतलब अनडिस्टोर्टेड का मतलब परफेक्ट, परफेक्ट ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर के बारे में अपने को बोला है। तो सराउंडिंग एग्जैक्टली सेम हो उसको अपन बोलेंगे ऑक्टाहेड्रल क्या होगा, कॉम्प्लेक्स है ना, ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर। तो स्टूडेंट ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर के अंदर अगर अपन बात करें तो यहाँ पर मान लो कोई एलिमेंट है और यहाँ पर ये ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर बना दी, तो यहाँ पर सराउंडिंग बिल्कुल सेम होगी, S F six lone pair यहाँ पर एब्सेंट होगा, तो यहाँ पर परफेक्ट सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर बनेगी, तो यहाँ पर undistorted structure will be S F six. जबकि यहाँ पर सराउंडिंग के अंदर लोन पेयर का केस आ गया, और ये तो आप जानते हो स्टूडेंट इसके अंदर तो एक लोन पेयर ऑलरेडी प्रेजेंट है, ठीक है ना। यहाँ पर लोन पेयर तो नहीं है बट साइड एटम जो है वो थोड़ा डिफरेंट हो गया, लोन पेयर वाला हो गया विदाउट लोन पेयर। तो यहाँ पर क्या होगा, एकदम परफेक्ट ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर किसकी होगी बोलो, सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर किसकी होगी बोलो, एस एफ सिक्स की, ठीक है ना। अब देखो स्टूडेंट अक्सी एफ सिक्स के अंदर ध्यान रखना, इसके अंदर अपने को माइनस तो इस टाइप से नहीं दिख रहा है बट लोन पेयर प्रेजेंट होगा, तो यहाँ पर ये डिस्टोर्शन होगा इसके अंदर, तो एस एफ सिक्स जो क्या होगा आंसर, तो आंसर कौन सा हो गया अपना first. Question number 56, which of the following is a correct order of strength of overlapping. Student overlapping की बात करें तो देखो ये क्वेश्चन जो है अपन जानते हैं कि साइज बढ़ने पर, साइज बढ़ने पर एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग डिक्रीज होता है, जबकि इसमें स्ट्रेंथ को बढ़ा रखा है। इस वाले क्वेश्चन में भी स्टूडेंट साइज बढ़ रही है और साइज बढ़ रही है तो आपको पता है कि एक्सटेंट घटेगा। यहाँ पर कोलेटरल ओवरलैपिंग है, कोलेटरल की तुलना में तो आपको पता है कि ये हाइब्रिड ऑर्बिटल सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं, यहाँ पर कोएक्सियल ओवरलैपिंग वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। और आप जानते हो स्टूडेंट S P, S P two, S P three, ठीक है ना, इसमें साइज का ऑर्डर कुछ ये होता है। तो यहाँ पर सबसे स्ट्रॉन्ग S P three, S P three की तुलना में S P three, S P two size यहाँ पर कम हो रही है और S P two, S P two size और कम हो रही है, तो एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग यहाँ पर बढ़ेगा। Answer will be second. Next question देखो students, question number 57, as compare to covalent compound electrovalent compound generally have. Student electrovalent compound का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड का मतलब हो गया स्टूडेंट आयोनिक कंपाउंड। कौन से कंपाउंड, आयोनिक कंपाउंड। और आयोनिक कंपाउंड के अंदर अपन जानते हैं, ठीक है ना, मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, high. Melting point boiling point क्या होंगे स्टूडेंट्स, हाई। उसका कारण क्या है, melting point boiling point depend करते हैं स्टूडेंट्स इंटरमोलिकुलर फोर्स पर, और इंटरमोलिक्यूलर फोर्स जो है इसके अंदर कौन सा है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक। कौन सा है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के कारण इनके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट क्या होंगे, हाई। तो answer will be second. Next question की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 58। स्टूडेंट sp3d hybridisation के बारे में अगर अपन बात करें तो इसके अंदर तीन तो इक्वेटोरियल बॉन्ड होते हैं और दो क्या होंगे, एक्सियल, ठीक है ना। ये वाले कौन से बॉन्ड है स्टूडेंट, ये वाले तो एक्सियल बॉन्ड है। कौन से बॉन्ड है, एक्सियल बॉन्ड, ठीक है ना। और ये वाला कौन सा बॉन्ड है स्टूडेंट, ये वाला इक्वेटोरियल बॉन्ड, इक्वेटोरियल बॉन्ड। तो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि यहाँ पर पी कैरेक्टर ज्यादा कहां पर होगा, एक्सियल बॉन्ड के अंदर। तो अपन जानते हैं कि यहाँ पर ऐसा एटम जुड़ेगा जिसका ईएन क्या होगा, ज्यादा, ठीक है ना।
इस ऑर्बिटल के अंदर, इस बॉन्ड के अंदर स्टूडेंट कौन सा करेक्टर ज्यादा होता है, ये ग्रुप हाइब्रिडाइजेशन से भी अपन समझाते हैं। sp3d हाइब्रिडाइजेशन जो है वो ग्रुप हाइब्रिडाइजेशन बताते हैं अपन sp2 और pd। तो यहाँ पर ये तीन तो sp2 ऑर्बिटल्स माने जा सकते हैं इस, इस कंसेप्ट से, और ये दो pd ऑर्बिटल। तो स्टूडेंट यहाँ पर एस करेक्टर ज्यादा है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों का सेंट्रल एटम का अट्रैक्शन क्या होगा, ज्यादा। तो ऐसा कौन सा एटम होगा जो अपने इलेक्ट्रॉनों को खुद से दूर जाना, दूर जाने देगा, तो यहाँ पर लेस ई एन वाला एटम या हाई ई एन वाला, लेस ई एन वाला यहाँ पर जुड़ेगा और हाई ई एन वाला जो है वो यहाँ पर जुड़ेगा, क्योंकि हाई ई एन वाला इलेक्ट्रॉन अपनी ओर लेना चाहेगा। और स्टूडेंट पीडी है ना, मतलब यहाँ पर एस कैरेक्टर कम है, तो यहाँ पर फ्लोरीन को कहाँ पर जोड़ेंगे अपन, यहाँ पर जोड़ेंगे, और यहाँ पर किसको जोड़ेंगे, क्लोरीन को। तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट, थर्ड। नेक्स्ट देखो, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स आपको दे रखा है और उसमें पूछा है अपने को कि ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर को आप क्या नाम दोगे। तो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि जब भी, जब भी अपन ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री के बारे में बात करते हैं तो M A three B three case की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट देखो ये फेस है, ये क्या है, फेस। ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री के अंदर टोटल ये कितने फेस हो गए, चार फेस हो गए। ये एक फेस हो गया, ये दूसरा फेस हो गया, ठीक है ना, और ये तीसरा फेस हो गया। इसी प्रकार से इसके एक पीछे फेस होगा और चार फेस अपन नीचे बना सकते हैं। तो अगर अपन बात करें students M A three B three की, तो यहाँ पर अगर तीन सेम लिगेंड जो है, थ्री सेम लिगेंड, अगर तीन सेम लिगेंड जो है वो अगर मान लो एक पर्टिकुलर फेस पर आए, एक फेस पर आए, तो वो आइसोमर कौन सा हो जाएगा, फेशियल, ठीक है ना। अब चाहे आप जो है वो लिगेंड को आप यहाँ रख दो स्टूडेंट्स, तीन सेम लिगेंड को आप यहाँ पर रख दो, ये भी एक फेस है, या फिर आप मान लो यहाँ पर रख दो, ये भी एक फेस हो गया और ये भी एक फेस हो गया, ठीक है ना। तो अगर आपको ज्योमेट्री में फेस समझ में आता है तो ये कौन सा हो जाएगा, फेशियल। तो स्टूडेंट आप देखो यहाँ पर ये है ना, ये कंप्लीट एक फेस हो गया, तो ये आइसोमर कौन सा होगा, फेशियल आइसोमर होगा। Answer will be four. Next question की ओर अपन आगे बढ़ते हैं student, ionization isomer of this compound. तो आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म देखने के लिए स्टूडेंट क्या ध्यान रखते हैं, अगर कोई काउंटर आयन लिगेंड बन सके और लिगेंड जो है वो आयन बन सके, उस कंपाउंड के अंदर कौन सी आइसोमेरिज्म होगी, आयोनाइजेशन। तो यहाँ देखो स्टूडेंट, ये Cl जो है वो तो लिगेंड बन सकता है और कोई लिगेंड जो डिफरेंट आयन के रूप में बाहर आ सकता है। तो ये आयोनाइजेशन का आइसोमर क्या होगा, इसमें तो स्टूडेंट पहले भी इसमें भी Cl मिल रहा है बाहर आयोनाइजेशन पर, और यहाँ पर भी Cl, यहाँ पर भी Cl, और यहाँ पर कोई आयन नहीं मिल रहा। तो यहाँ पर देखो स्टूडेंट, इस कंपाउंड और इस कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है बोलो, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है student, same, molecular formula same है। और इसके आयोनाइजेशन पर आपको पता है स्टूडेंट कौन कौन से आयन मिलेंगे, इस कंपाउंड के आयोनाइजेशन पर क्या क्या मिलेंगे बोलो, H2O का होल फोर, NO2 है ना, और Cl माइनस, यहाँ पर तो Cl माइनस मिल रहा है। और इस वाले कंपाउंड से क्या मिलेगा स्टूडेंट, इस वाले कंपाउंड से क्या मिलेगा बोलो, CrH2O का होल फोर Cl2, ठीक है ना, Cl2, और यहाँ पर आपको आयन कौन सा मिलेगा स्टूडेंट, NO2 minus, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हो स्टूडेंट, आप ये कह सकते हो कि ये दोनों क्या होंगे बोलो, आयोनाइजेशन आइसोमर। आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट देखो, effective atomic number in K four F E C N six. Student effective atomic number का आपको फॉर्मूला पता होगा। अपन क्या करते हैं, Z minus oxidation number plus two into coordination number. तो यहाँ पर देखो ऑक्सीडेशन नंबर कितना आएगा स्टूडेंट, यहाँ पर plus four potassium F E X minus six बराबर जीरो, एक्स बराबर प्लस टू। ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, अब आप बताओ जेड कितना होता है एफ ई का, 26 हो गया, दो इलेक्ट्रॉन आपने इसमें से माइनस कर दिए, 24 हो गए, कोऑर्डिनेशन नंबर यहाँ पर 6 है तो 24 प्लस 12 कितना हो गया स्टूडेंट्स, 24 प्लस 12 यहाँ पर कितना हो गया 36। तो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर का मान यहाँ पर कितना होगा स्टूडेंट्स, सेकंड होगा। तो अपन इस बात करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर स्टूडेंट 62 की, ऑल लुईस बेस आर। तो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि लुईस बेस क्या होता है। तो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि लुईस बेस क्या होता है। लुईस बेस क्या होता है, ऐसी स्पीसीज जो लोन पेयर डोनेट करे। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट लोन पेयर डोनेट करने वाली स्पीसीज को अपन क्या बोलेंगे, लुईस बेस। तो स्टूडेंट लोन पेयर डोनेट करने वाला 100% क्या होगा, वो लिगेंड होगा। लेकिन हर लिगेंड जो है वो लुईस बेस हो ये जरूरी नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको ये बोल दिया कि ये बेंजीन है, ये अपना पाई क्लाउड एक प्रकार से डोनेट करता है, तो ये लिगेंड है क्या बोलो, है ना, ये लुईस बेस है क्या। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट लुईस बेस का मतलब हो गया लोन पेयर डोनर। तो लोन पेयर डोनर इसका मतलब 100% वो क्या होगा, लिगेंड होगा। But all ligands are Lewis base, this is not correct, but all Lewis base are always ligand, ये करेक्ट होगा। तो answer will be second. Next question की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। देखिए स्टूडेंट, फ्रॉथ फ्लोटेशन का आपने कर लिया होगा। Froth flotation process is based on wetting property of the ore particle. अपन जानते हैं स्टूडेंट और पार्टिकल जो होता है वो अपन जानते हैं कि सल्फाइड और जो है वो तो ऑयल से वेट होता है और जो इम्प्योरिटी होती है वो वाटर से वेट होती है। तो इस प्रॉपर्टी के बेस पर अपन फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड को काम में लेते हैं। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर 92, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। ये कॉन्ट्रैक्शन वर्ड जो है स्पेशली साइज रिडक्शन के रूप में काम में लेते हैं स्टूडेंट। अपन अगर थर्ड या थर्ड बी, फोर्थ या फोर्थ बी की अगर अपन बात करें तो स्कैंडियम, इट्रियम, लेंथेनम और एक्टिनियम, और यहाँ पर टाइटेनियम, जर्कोनियम, हाफनियम और रदरफोर्डियम। स्टूडेंट अपन जानते हैं कि यहाँ पर एटॉमिक नंबर 21 से 22 हो गया, 39 से 40 हो गया, और यहाँ पर 57 से यहाँ पर कितना हो गया 72, और यहाँ पर 89 से कितना हो गया स्टूडेंट 104। अपन जानते हैं स्टूडेंट कि यहाँ पर तो जेड एक से बढ़ रहा है, लेकिन यहाँ पर जेड जो है वो 14 यूनिट से बढ़ रहा है, क्योंकि लेंथेनाइड एलिमेंट आ गए स्टूडेंट यहाँ पर, और लेंथेनाइड एलिमेंट्स के कारण जेड इफेक्टिव हाईली इंक्रीज हो जाएगा, जबकि सिग्मा बहुत ही कम बढ़ता है। तो आप ये कह सकते हो जेड इफेक्टिव इतना बढ़ जाएगा कि सेल का इफेक्ट ऑलमोस्ट यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर साइज ऑलमोस्ट क्या रह जाएगी सेम। तो आप एक्सपेक्टेड साइज में कॉन्ट्रेक्शन आपको नजर आएगा, तो आंसर कौन सा होगा, थर्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं students, question number 93, the interhalogen compound which does not exist. तो स्टूडेंट देखो इंटर हेलोजन कंपाउंड की बात करें तो कोई भी हेलोजन कंपाउंड जो है वो आप जानते हो, अक्स की अगर अपन बात करें तो N S two N P N P five, ठीक है ना। तो अगर अपन इंटर हेलोजन कंपाउंड की बात करते हैं स्टूडेंट, तो आप एक्साइटेड स्टेट से आप कंपाउंड को समझ लो कि यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन है, पांच। अगर एक्साइटेड स्टेट यहाँ पर तो एक प्रकार से आईसीएल टाइप का बनेगा, ठीक है। और अगर फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की बात अपन करें, ठीक है ना, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की बात करें तो यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो चुके हैं स्टूडेंट, तीन। तो यहाँ पर आईसीएल थ्री टाइप का कंपाउंड बनेगा। और अगर अपन बात करें, अगर इसकी और फर्दर एक्स्ट्रा अपन स्टेट की बात करें तो एक एक्साइटेड स्टेट को अपन और आगे ले जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर अपने पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़कर कितने हो गए, पांच, तो इस टाइप का कंपाउंड बन जाएगा, ठीक है ना। अब अगर अपन बात करें नेक्स्ट की, तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि दो के अंतर से एक प्रकार से यहाँ पर कोवलेंसी चेंज होगी, लेकिन आई सी एल फोर यहाँ पर नहीं बनेगा, ठीक है। तो आप जानते हो स्टूडेंट ये जो है ना इसमें कोवलेंसी कितनी दे रखा है इसमें चार, तो अपन जानते हैं कि इस टाइप का इंटरहेलोजन कंपाउंड नहीं बनेगा। आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब बी ओ एच का whole thrice plus H two O, ठीक है ना। तो स्टूडेंट ये यहाँ पर इससे लोन पेयर ले रहा है तब ये स्पीसीज बन रही है, ठीक है ना, तब ये स्पीसीज बन रही है। और लोन पेयर लेने वाले को अपन क्या बोलते हैं, बोलो लुईस एसिड, और लोन पेयर देने वाले को बेस। तो आंसर कौन सा होगा यहाँ पर, फर्स्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। Oxy F six on complete hydrolysis. Student oxy F six के अपन हाइड्रोलाइसिस की बात करते हैं तो कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस की अगर अपन बात करें तो तीन वाटर मॉलिक्यूल के साथ में आपको रिएक्शन करवाना पड़ेगा। यहाँ पर सिक्स एच एफ बनेगा और क्या बनेगा, ऑक्सी ओ थ्री। तो यहाँ पर प्रोडक्ट कौन सा होगा, ऑक्सी ओ थ्री। बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, है ना, जिनॉन फ्लोराइडों के हाइड्रोलाइसिस की सभी रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, ये आपने कर लिया होगा, ठीक है ना क्वेश्चन, और ये सॉलिड स्टेट फिजिकल के आपने क्वेश्चन कर लिए होंगे, ठीक है ना। तो स्टूडेंट पेपर उम्मीद आपका अच्छा गया होगा, ठीक है। Thank you, best of luck.